यह माम अही राजपाल जी का अभी भाशन है हम पूरे मदवर्देश की जंता और मददाता हम पूरी तरह से हम पूरे ठगे गए इस अभी भाशन में जो हमारा मदवर्देश की जंता का भी अफ्मान है दूसरी बात में बताना चाहता हूँ कि मदवरदेश की विदानसवा के लिए चुनवा जन प्रतिनी थी हम सबका भी अपमान है और जो मुक्क मंत्री रूप मुक्क मंत्री बने बाजपा के जो बड़े बड़े नेता है उनके लिए भी ये चैलेंज है हमने इस बात को कहा था ये अभी भाषन मदवरदेश की जनता के लिए मदवरदेश की विदानसवा के सदन में पढ़ा जा रहा है ये MP के लिए है या संसत के सदन में ये संसत में पढ़ा जा रहा है राज जपाल जी ने जो अभीभासन जो पड़ा है मद्द वर्देश की जनता के साथ में ठगी है छलावा है कपट है जो अभी तक भाजपा ने जो कहा और अभी यह जो चुनाओं में बोला वो सब में कतनी और करनी का अंथर है एक तो लालडी बहिनाओं के बारे में कुछ भी नहीं कहा एक शब्द का भी इसमें उल्लेक नहीं है जन्मरी 2023 में इंदोर में 100 करोड रुपे खर्च करके ग्लोबल इन्वर्स समीट की थी उसमें लगबग 29 लाख बेरोजगारों को रोजगार देने की बात की थी उसका भी क पूरा और पूरा जो है अभी भाशन जो है ये आकड़ों का माया जाले प्रदेश की जनता को ठकने वाला ये अभी भाशन है कल जब हम अपनी बात को कहेंगे हम पूरी तरस इसका खुलासा कर देंगे तस्वीर को लेकर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कांग्रेस पारटी के विधायक साथियों ने सदन में लड़ी जो लड़ी है और हम इस लड़ी को सदन से लगा कर सडक तक की हम तस्वीर को लेकर भी मदबरदेश की जनता के मुद्दों को लेकर भी हम लड़ी ल हम सम्मान करते हमारे समिधा निर्माता बाबा साहिब का भी बाबा साहिब का फोटो भी लगना चाहिए लेकिन बीना नहरू जी के फोटो हटे लगे रहना चाहिए नहरू जी का मैं समझता हूँ कि आप हम सब बहुत अच्छे से जानते मदबरदेश देश की जनता के पूरी निष्ठा के साथ में उन्होंने तिन-तिन टर्म में प्रतम प्रदान मंत्री के रूप में अपनी सेवाएं देश को और प्रदेश को जो दी है ये उनका अपमान है और एसा लगता है कि किसे एक विचार धारा का कांग्रेश, विचार धारा का ये बदला है ये अब इसका जवाब शिवरा सिंग को देना चाहिए